ओके, जय हिंद स्टूडेंट। स्टार्ट करते हैं हम अपना आगे। कल मैंने क्रोमोसोम बताया था, क्रोमोसोम स्ट्रक्चर बताई थी, ठीक है। क्रोमोसोम का फंक्शन भी आपको मालूम है कि क्रोमोसोम एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाते हैं और जा करके कैरेक्टर्स को भी साथ में ले जाते हैं और आगे न्यू जनरेशन में वो कैरेक्टर्स को शो करते हैं। समझ में आया ना? तो आपका ये क्रोमोसोम के बारे में मैं बता रही थी कि क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर बताई, स्पेशल टाइप ऑफ क्रोमोसोम दो और आपके, एक होते हैं पॉलीटीन क्रोमोसोम, एक होते हैं आपके लैंप ब्रुश क्रोमोसोम। पॉलीटीन क्रोमोसोम जो होते हैं वो आपके इंसेक्ट की सलाइवा में पाए जाते हैं, इसीलिए उसे हम बोलते हैं सैलाइवरी क्रोमोसोम। और इनमें क्रोमेटिड की नंबर ज्यादा होती है, 500 एबव होती है, 500 से 512 से लेकर के 1000 तक, इसीलिए इन्हें हम जाइंट क्रोमोसोम भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? जाइंट क्रोमोसोम, ठीक है। और लैंप ब्रुश एक क्रोमोसोम होता है जिसकी स्ट्रक्चर होती है लैंप ब्रुश को साफ करने वाले ब्रश के जैसे होती है, इसलिए उसे बोलते हैं हम लैंप ब्रुश क्रोमोसोम। और ये क्रोमोसोम आपका जो आपके वर्ड एग है, वर्ड एग के न्यूक्लियस में जो आपके क्रोमोसोम पाए जाएंगे वो आपके लैंप ब्रुश क्रोमोसोम कहलाएंगे। क्लियर? ठीक है। अब देखना, on the basis of centromere, centromere के बेस पर क्रोमोसोम को और भी कुछ ना, नाम से जाना जाता है, ठीक है। यहां हम लिख सकते हैं सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर या on the basis of centromere position, ठीक है ना। हम लिखेंगे on the basis of basis of centro centromere centromere position position centromere position के बेस पर क्रोमोसोम को और आपका फोर कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। सेंट्रोमियर क्या होता है मालूम है ना? सेंट्रोमियर कल मैंने बताया था, क्रोमेटिड, फिर क्रोमोनिमा, फिर दो आपके क्रोमेटिड जहां पर आपके अटैच होते हैं। जैसे आपका ये क्रोमेटिड है, ये क्रोमेटिड है ना, तो यहां आकर के एक ऐसे ये सकरा पार्ट में आपके ये ऐसे अटैच हो जाते हैं, ये वन सेंट्रोमियर। फिर आपके ये अलग अलग होंगे और अगेन फिर आप करके ये आप करके सकरे होकर के और फिर ये आपके ऐसे जुड़ते हैं एक जगह पर। तो दो क्रोमोसोम के जोड़ने का जो पार्ट होता है वो कहलाता है सेंट्रोमियर। दो क्रोमोसोम के क्रोमेटिड जहां पर जुड़े होते हैं वो आपका कहलाता है सेंट्रोमियर। तो सेंट्रोमियर की पोजीशन के बेस पर क्रोमोसोम के और आपके टाइप बताए गए हैं, ठीक है ना। जैसे देखना, एक है आपका क्या है, एक होता है एक्रोसेंट्रिक, एक होता है टीलोसेंट्रिक। पहले हम बोलें टीलोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक। दूसरा है आपका एक्रोसेंट्रिक, ठीक है। तीसरा है आपका मेटासेंट्रिक, सेंट्रिक। और फोर्थ है आपका सब मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, ठीक है ना, नाम देंगे हम क्रोमोसोम, सब मेटा क्रो, सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, ये सेंट्रिक क्रोमोसोम, सेंट्रिक क्रोमोसोम। तो सेंट्रोमियर की पोजीशन के बेस पर भी क्रोमोसोम के प्रकार बताए गए हैं। देखना, टीलोसेंट्रिक किसे बोलेंगे? जब आपके क्रोमोसोम के ऊपर ये है आपका, जैसे ये बना दिया हमने, क्या यहाँ बना दिया, ये हमारा क्रोमोसोम है, क्या है ये? क्रोमोसोम। तो जस्ट क्रोमोसोम के टॉप पर जब आपका सेंट्रोमियर होता है तो इसे हम बोलते हैं टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम। ये क्या है? टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम। एक्रोसेंट्रिक क्या है कि जब आपका एक क्रोमोसोम की आर्म बड़ी हो, एक क्रोमोसोम की आर्म छोटी हो और दोनों आ, आर्म बोले तो भुजाएं, दो भुजाएं जैसे हमने ऐसे बनाई थी ना, ऐसे, और फिर इसको सकरा करके फिर इसकी ऐसे ये बना दी थी ऐसे, तो दो भुजाएं हो गई कि नहीं हो गई? तो कहना चाहिए कि एक्रोसेंट्रिक कहलाता है कि जिसमें से एक क्रो, एक क्रोमोसोम की आर्म या की भुजा बड़ी और एक छोटी हो, इसके बीच में पाया जाए आपका क्या? सेंट्रोमियर, इसके बीच में ये पाया जाए सेंट्रोमियर, तो इसे हम बोलेंगे एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम। क्या बोलेंगे? एक्रोसेंट्रिक। जब सेंट्रोमियर आपका एक बड़ी भुजा और एक छोटी भुजा के बीच में पाया जाए तो उसे हम बोलते हैं क्या? एक्रोसेंट्रिक। मेटासेंट्रिक क्या होता है? मेटासेंट्रिक जब आपकी दोनों भुजाएं, क्रोमोसोम की दोनों भुजाएं आपकी क्या हो, बिल्कुल बराबर हो, ये बराबर हो और इनके बीच में आपका पाया जाए क्या? सेंट्रोमियर, ये आपका ऐसा पाया जाए सेंट्रोमियर। जब दोनों भुजाओं के बीच में इसकी स्ट्रक्चर ऐसे बनेगी, भी जैसे, बिल्कुल ऐसे, ये बीच में आपका क्या हो, सेंट्रोमियर हो, ठीक है, ये ऐसा बना है ना। तो जब दोनों क्रोमोसोम की दोनों आर्म क्या हो, इक्वल हो और भी लाइक स्ट्रक्चर बना रही हो और उनके बीच में ये आपका सेंट्रोमियर हो, तो इस तरह को हम बोलते हैं मेटासेंट्रिक। ये हो गया सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर मियर, और ये हो गई आपकी chromosome arm, chromosome arm, arms. समझ में आ गया? तो इसे हम बोलेंगे मेटासेंट्रिक। अब आता है सब मेटासेंट्रिक। सब मेटासेंट्रिक में क्या होगा कि इसमें आपकी क्या हो कि एक आर्म आपकी क्या हो थोड़ी बड़ी और एक आर्म आपकी क्या हो छोटी, एक आर्म आपकी थोड़ी छोटी, और बीच में आपका क्या पाया जाए, ये सेंट्रोमियर, ये सेंट्रोमियर, ठीक है ना। तो इसमें आपका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, ऐसे एल जैसे, एल जैसे, एक आपकी क्या है छोटी और एक आपकी क्या है बड़ी, और ये आपका बीच में सेंट्रोमियर, ठीक है। ये ऐसे आपको दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है। ये इसमें दोनों आर्म बराबर होती है, इसमें दोनों आर्म बराबर नहीं होती, और इसमें तो एक छोटी आर्म पाई जाती है और इसमें कोई भी आर्म नहीं होती। सीधे आपका ये क्रोमोसोम आर्म है और ये आपका सेंट्रोमियर है। ये क्या है, सेंट्रोमियर। इसमें केवल क्रोमोसोम की एक ही आर्म होती है और टॉप पर आपका सेंट्रोमियर होता है।
एक और सब मेटा वाला सेम सेम ही हो जाएगा उसमें दोनों में एक छोटा है आर को और एक बड़ा।
नहीं, दोनों सेम सेम नहीं है, दोनों सेम सेम नहीं है। इसमें आप सब मेटा को बोल रहे हो, सब मेटा एक्रो से थोड़ी बड़ी रहेगी, और इसमें एक्रो आपका क्या होता है, एक्रो में आपका जो टर्मिनल पार्ट में क्रोमोसोम का एक जो छोटा पार्ट होता है बिल्कुल छोटा होता है, बिल्कुल छोटा, और ऐसे सीधा बनता है। इसकी स्ट्रक्चर आपकी ऐसे लाइन शेप बन रही है, इसकी स्ट्रक्चर एल शेप बन रही है, और इसकी स्ट्रक्चर भी शेप बन रही है, समझ में ना। और इसकी स्ट्रक्चर आई शेप बन रही है, समझ में आ गया ना। ये आई जैसा बन रहा है, ये आई जैसा, ये आपका ऐसे बिल्कुल लाइन के फॉर्म में आप, आप ऐसे मिला सकते हो, इस, इसको एल शेप में, और इसे हम भी शेप में बोल सकते हैं। समझ में आ गया ना। तो ये भी नाम आपके कि टीलोसेंट्रिक क्या है, आई एक्रोसेंट्रिक क्या है, मेटासेंट्रिक क्या है, और सब मेटासेंट्रिक क्या है। ऐसे भी नाम आपके क्रोमोसोम के आते हैं कि सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम क्या है, मेटासेंट्रिक क्या है, एक्रोसेंट्रिक क्या है, तो ऐसे आपके नाम पूछे जाएंगे। समझ में आ गया? ठीक है, आगे चलें, हटा दें इसे। ठीक है, समझ में आ गया ना, किसी को कोई डाउट तो नहीं है। ये सेंट्रोमियर है जो क्रोमोसोम को जोड़ने का कार्य करता है। तो जब सेंट्रोमियर क्रोमोसोम में पाया जाता है तो कहां पर सेंट्रोमियर कैसे प्रेजेंट है, उस स्थिति को लेकर भी क्रोमोसोम के नाम अलग-अलग दिए गए हैं। ठीक है, हटाएं, चलिए आगे देखें। और ये जान जाइए कि क्रोमोसोम, जैसे ये एक्स एक्स हम क्रोमोसोम लिखते हैं ना, तो ये एक क्रोमोसोम है, ये वन क्रोमोसोम है। क्या है ये? वन क्रोमोसोम। और जो आपकी ऐसे और ऐसे करते हैं आप, तो ये एक क्रोमेटिड और ये दूसरा क्रोमेटिड, समझ में है ना। ये दो क्रोमेटिड, ऐसे क्रोमोसोम में ये ऐसे दो क्रोमेटिड बताए हैं कि नहीं बताए हैं, और दोनों क्रोमेटिड ऐसे पास में आकर के फिर सेंट्रोमियर से जुड़ते हैं और फिर, फिर चौड़े हो जाते हैं, फिर आपके ऐसे जाते हैं, फिर आपके सकरे होकर के फिर सेंट्रोमियर से, बताए ना। और एक क्रोमेटिड को देखें तो ये डबल मिलता है, कैसे मिलता है? डबल। तो ऐसे ये क्रोमोनिमा कल बताए थे मैंने, और इसमें क्रोमोमियर पाए जाते हैं जिन्हें हम जीन कहते हैं, ये कल चीजें बताई थी मैंने। तो यहाँ मैंने बताया कि ये एक क्रोमोसोम, एक क्रोमोसोम के जो ये दोनों क्रोमेटिड हैं, ये दोनों क्रोमेटिड बीच में जिस प्लेस से जुड़े होते हैं उस प्लेस को बोलते हैं हम सेंट्रोमियर। क्या बोलते हैं? सेंट्रोमियर। ये आपका होता है सेंट्रोमियर, ठीक है। चलिए आगे आते हैं हम डीएनए, हम पढ़ेंगे डीएनए। यह आपका डीएनए, डीएनए, ठीक है। पूरा नाम क्या है? Deoxy, deoxy ribo nucleic, deoxy ribonucleic acid, ठीक है, ये इसका पूरा नाम है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। देखिए जो न्यूक्लियस के अंदर मैंने अभी पढ़ाए हैं, न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर में पढ़ाया था, ये आपका क्या था, इसे क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसे? क्रोमेटिन नेट, क्रोमेटिन नेट। और यही क्रोमेटिन नेट आपस में जुड़ जुड़ करके आपके क्या बनाते हैं, क्रोमेटिन से आगे क्या बनता है, क्रोमेटिन किसकी यूनिट है, अभी क्या पढ़ा है पीछे हमने, क्रोमोसोम, हाँ न्यूक्लियोसोम भी, न्यूक्लियोसोम भी बोल सकते हैं यूनिट में। तो हम बोले कि क्रोमोसोम का निर्माण किससे हुआ है, क्रोमेटिन से। और यदि क्रोमेटिन को देखें कि क्रोमेटिन का निर्माण किससे हुआ है, तो क्रोमेटिन का जब बिल्कुल छोटा और पार्ट हम निकालेंगे, बिल्कुल महीन, ठीक है ना, बिल्कुल आपका न्यूक्लियोसोम से भी छोटा पार्ट यदि हम निकालेंगे तो आपका निकल करके आएगा डीएनए। क्या आएगा? डीएनए। ये डीएनए कभी आपने ट्वेल्थ में प्रैक्टिकल किए हुए हों तो डीएनए हम आइसोलेट करते हैं, ठीक है ना, किसी भी आपका कहना चाहिए पत्ती का मिक्सचर लेकर के, पपाया का मिक्सचर लेकर के, प्याज का मिक्सचर लेकर के डीएनए आइसोलेट किया जाता है। ये सीबीएसई में मेन प्रैक्टिकल है ये, ठीक है ना। तो ये आपका डीएनए अलग किया जाता है। डीएनए को हम देख सकते हैं, बिल्कुल ट्यूब में हम डीएनए को देख सकते हैं, क्रोमेटिन नेट को भी देख सकते हैं, समझ में है ना। तो ये डीएनए आपके डीएनए हमें पढ़ना ये इसका सबसे छोटा पार्ट क्रोमेटिन का, जो क्रोमेटिन जिस यूनिट से बना है उसे हम बोलते हैं डीएनए। क्या बोलते हैं? डीएनए। डीएनए बनाता है क्रोमेटिन नेट, ये है आपका क्रोमेटिन नेट, और क्रोमेटिन नेट से बनता है आपका क्या? क्रोमोसोम, ठीक है। डीएनए को काउंट करने में दिक्कत जाती है, क्रोमेटिन को काउंट करने में दिक्कत जाती है, लेकिन एक न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम को काउंट किया जा सकता है कि 46 होते हैं। बताते हैं ना कि हमारे अंदर 46 होते हैं, क्यों? क्योंकि ये देखो छोटे छोटे धागे या कि ऐसा नेट जैसा, इसे गिनती करने में काफी दिक्कत जाती है इनके बेस पेयर को गिनती करने में, इसलिए डीएनए, डीएनए से क्रोमेटिन और क्रोमेटिन से बनाया जाता है फिर क्रोमोसोम, जिसे काउंट किया जा सकता है, आसानी से गिना जा सकता है, समझ में आया ना, जो हर जीवों में अलग अलग होती है।
मैम इसका क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है क्या?
क्या?
काउंटेबल यूनिट ऑफ क्रोमोसोम उसमें क्रोमोसोम आ जाएगा। और अनकाउंटेबल में
क्रोमोसोम आ जाए। अब देखो जैसे इनमें आपका क्रोमेटिन और डीएनए आए तो इनमें बेस पेयर को गिना जाता है, नाइट्रोजनस बेस को गिना जाता है। जैसे मैंने बताया था न्यूक्लियोसोम बताया था कि एक न्यूक्लियोसोम में आपके 200 बेस पेयर आपके पाए जाते हैं, नाइट्रोजनस बेस जो होते हैं वो 200 पाए जाते हैं एक न्यूक्लियोसोम में, और ऐसे न्यूक्लियोसोम क्रोमेटिन में न जाने कितने होते हैं। समझ में आए ना? चलिए अब देखते हैं हम डीएनए के बारे में आते हैं। वही डीएनए जो स्ट्रक्चर हमने डाली है, तो डीएनए सबसे पहले डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड कहलाता है, और ये मेन आपका क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल होता है, मेन जेनेटिक मटेरियल। हमारी सेल का मुख्य अनुवांशिक पदार्थ आपका क्या कहलाता है, डीएनए। जहां कहीं भी डीएनए अनुपस्थित होता है वहां फिर दूसरा पदार्थ आपका बनता है क्या, आरएनए। क्या बनता है, आरएनए। तो आरएनए फिर आपका सेकंड जेनेटिक मटेरियल कहलाता है। लेकिन यदि डीएनए, जैसे होता है ना आपका डायरेक्टर और प्रिंसिपल, तो ये डायरेक्टर है, ये प्रिंसिपल है, लेकिन यदि डायरेक्टर अनुपस्थित हो जाए तो फिर सब कुछ क्या है, ये ये यही है। समझ में आए ना? तो इस तरह से कहना चाहिए कि डीएनए की अनुपस्थिति में आरएनए फिर मुख्य जेनेटिक मटेरियल का कार्य करने लगता है। आरएनए जो मेन जेनेटिक मटेरियल होता है वो किसका होता है, ज्यादातर वायरस का। जो प्लांट वायरस हैं, प्लांट वायरस जैसे एक मैंने बताया था टोबैको मोज़ेक वायरस, तंबाकू की पत्तियों में जो वायरस आपका सबसे पहले खोजा गया वायरस है ये tobacco mosaic virus, TMV, TMV virus Ivanovsky ने खोजा था। और इस, इसकी स्ट्रक्चर देखें, इस वायरस की स्ट्रक्चर देखें तो ये तो क्रिस्टल शेप में होता है, ऐसे प्रोटीन की खोल होती है ऐसे, और इसमें जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो ऐसे आपका निकला होता है। इस जेनेटिक मटेरियल को हम बोलते हैं आरएनए। तो हमेशा जो प्लांट के वायरस होते हैं, प्लांट वायरस का जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, आरएनए होता है। समझ में आया ना, क्लियर है? और हम लोगों का ज्यादातर जेनेटिक मटेरियल आपका क्या होता है, डीएनए होता है, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ हम बताते हैं डीएनए को। डीएनए की खोज आपकी 1860 में, आपका 1860 में, इन 1860 में आपके फ्रेडरिक मिश्चर, कहीं कहीं पर इसे मिश्चर बोला जाता है, कहीं कहीं पर इसे मिशर भी लिखा है, परेशान मत होना, मिश्चर कुछ बुक इसे मिश्चर लिख रही हैं और कुछ बुक इसे मिसर भी लिख रही हैं, समझ में आया ना। तो फ्रेडरिक मिश्चर इन, इन 1860 आपका आते हैं फेडरिक, ये एफ एफ भी लिखा रहे तो एफ का मतलब फेडरिक है, ये फेडरिक, फेडरिक मिशर ऐसे भी लिखे, लिखेगा और टी भी लगा रहेगा, मिक्सचर भी लिखा रहेगा, टी भी कहीं कहीं मिल रहा है, ठीक है। तो इसे फ्रेडरिक मिशर या मिक्सचर भी बोलते हैं, समझ में ना। इन्होंने सबसे पहले डीएनए की खोज की और इस डीएनए को नाम दिया था new, nuclein, nuclei, nuclein, nuclein, N U C L I E N, E N और लगाइए, न्यूक्लिन, यह है न्यूक्लिन, न्यूक्लिन नाम दिया था। फ्रेडरिक मिश्चर ने सबसे पहले डीएनए की खोज की और इसे न्यूक्लिन नाम दिया, ठीक है ना। फिर आते हैं 1899 में आपके अल्टमान, अल्टमान साइंटिस्ट आते हैं। कौन आते हैं? अल्टमान। अल्टमान ने इसे न्यूक्लिक एसिड नाम दिया है, न्यूक्लिक एसिड नाम दिया है, न्यूक्लिक एसिड, केंद्रक अम्ल इसे कहा जा, कहा गया है किसने? अल्टमान ने। समझ में आया? जो ग्रिफिथ थे हमारे, ग्रिफिथ साइंटिस्ट थे, ग्रिफिथ, ग्रिफिथ ने जो चूहों में प्रयोग करके प्रयोग किया था और डीएनए को बताया था, क्या बताया था कि जेनेटिक मटेरियल। ग्रिफिथ ने इसे, इसे अनुवांशिक पदार्थ कहा था, genetic material, genetic material, genetic material, genetic material किसने एक्सपेरिमेंट करके बताया है? ग्रिफिथ साइंटिस्ट ने। ग्रिफिथ ने इसे अनुवांशिक पदार्थ कहा था। इसने चूहों पर निमोनिया रोग को प्रेजेंट करके उसमें एस वारुलेंट और आर वारुलेंट का ये दो तीन स्टेप में आता है, पूरा प्रयोग किया था और उस प्रयोग के द्वारा फिर सर्च किया था कि जो डीएनए है वो आपका क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल होता है। समझ में आया ना? तो ऐसे इसकी हिस्ट्री बता देंगे। अब आते हैं आपके जैकेरिस। जैकेरिस एक साइंटिस्ट आते हैं। जैकेरिस ने बताया कि डीएनए का यदि स्ट्रक्चर देखें तो ये हेलिक्स के फॉर्म में दिखाई देती है, ऐसे। जैकेरिस, जैकेरिस, जैकेरिस साइंटिस्ट ने बताया था कि डीएनए, डीएनए आपका कैसा होता है, हेलिक्स, हेलिक्स, हेलिक्स क्या कहलाता है, कुंडलित, ऐसे कुंडलित, कुंडलित रूप में इसकी संरचना पाई जाती है। जैकेरिस ने बताया कि डीएनए की संरचना कुंडलित नुमा होती है, ठीक है, समझ में आया? हटाएं, ठीक है, नहीं डबल हेलिक्स नहीं बोलेंगे, केवल हेलिक्स इन्होंने बताया है। डबल हेलिक्स के फॉर्म में डबल स्टैंडर्ड मॉडल दिया है आपका वॉटसन क्रिक, जो इसके बाद बता रही हूं मैं। ये देखना, यहाँ आते हैं 1953 में आपके फेमस साइंटिस्ट, जिसके अकॉर्डिंग हम जो आज का डीएनए पढ़ते हैं वो इनके अकॉर्डिंग पढ़ते हैं। तो 1953 में आपके वॉटसन, वॉटसन एंड क्रिक, Crick, Watson and Crick, ये आते हैं दो वैज्ञानिक, साथ साथ में इन्होंने काम किया और बताया 1953 में वॉटसन एंड क्रिक ने डीएनए का डीएनए का double helix model, double helix helix model दिया, हेलिक्स मॉडल दिया। समझ में ना? डीएनए द्विकुंडलित संरचना जो है वो आपकी किसने दी है? वॉटसन एंड क्रिक ने। यही है सबसे इंपॉर्टेंट आपका, ठीक है, इसी को मेन पढ़ना है हमें। वॉटसन और क्रिक मॉडल डायरेक्ट आता है आपका। और इनको इसके लिए क्या दिया गया था? नोबेल प्राइज इन आपका 1962 में, 1962 में इन्हें नोबेल नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था, नोबेल प्राइज दिया गया था। नोबेल ऐसे नहीं मिल जाता है, ठीक है ना। नोबेल पूरा जब आपका पूरा विश्व पूरा उसको सही आपका कर देता है तब जा करके उसको नोबेल प्राइज वगैरह आपका दिया जाता है, समझ में ना। नोबेल प्राइज एक सब पुरस्कार, बड़ा पुरस्कार कहलाता है, समझ में आया ना। चलिए अब हम बात करते हैं डीएनए की जो डबल हेलिक्स मॉडल है तो ये कैसी होती है। हम डालेंगे structure of structure of DNA. DNA की स्ट्रक्चर यदि हम देखें तो डीएनए की स्ट्रक्चर किसकी किसकी बनी होती है, तो डीएनए की स्ट्रक्चर बनी होती है, सबसे पहले हम लिखेंगे nitrogenous base, nitrogenous nitrogenous base, ये क्षार कहलाते हैं, नाइट्रोजनस क्षार लिख सकते हैं, नाइट्रोजन से बने हुए क्षार, क्षारीय नेचर होता है इनका, तो नाइट्रोजन क्षार, बेस को लिख सकते हैं क्षार, हिंदी वाले लिखते जाना, ठीक है ना। नाइट्रोजन क्षार हो गए आपके। दूसरा है आपका पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर, पांच कार्बन वाली शक्कर पाई जाती है इसमें, ठीक है ना। जैसे ग्लूकोज में छह कार्बन होते हैं, लेकिन राइबोज शक्कर जो होती है उसमें पांच कार्बन होते हैं, ठीक है ना। जाइलिन है, जाइलुलोज है, राइबोज है, ये पांच कार्बन वाली कहलाती है, ठीक है ना। तो पेंटोज, पेन, पेंटोज का मतलब पांच कार्बन जिसमें हो, तो राइबोज सर, शर्करा होती है। और थर्ड क्या होता है, phosphoric, phosphoric acid, phosphoric acid बोले तो फास्फोरिक अम्ल। इन तीन चीजों से मिलकर के आपका डीएनए बनता है। डीएनए का निर्माण तीन, जैसे एक सेल का निर्माण होता है ना, सेल बाउंड्री, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस, यदि ये तीन में से कुछ भी चीज एब्सेंट कर दो तो वो आपकी सेल नहीं कहलाएगी, समझ में है ना। सेम यदि डीएनए में इन तीन चीजों में से कुछ भी आप एब्सेंट कर दोगे तो डीएनए आपका नहीं बनेगा, ठीक है ना। तो डीएनए को बनाने में नाइट्रोजनस बेस, पेंटोज शुगर और आपका फास्फोरिक एसिड, ठीक है ना। जो फास्फोरिक एसिड होती है वो आपका एच थ्री पी ओ फोर इसका फॉर्मूला है।
H three P O four. और यहाँ पर जो पेंटोज, जो पांच कार्बन वाली शुगर है, पांच कार्बन वाली शुगर है, तो यहाँ सबसे पहले पेंटोज शुगर में आपकी देखना राइबोज शुगर भी पांच कार्बन की है, और यहाँ डीएनए में जो आपकी शुगर है वो आपकी क्या है, डीऑक्सी राइबोज, वही राइबोज है। तो सबसे पहले डीऑक्सी राइबोज को फाइंड किया गया था, डीऑक्सी राइबोज, सबसे पहले डीऑक्सी राइबोज शुगर आपकी खोजी गई थी, डीऑक्सी राइबोज शुगर। इसका भी डायग्राम अभी हम बताएंगे, ठीक है, समझ में आया ना। हम बात करते हैं नाइट्रोजनस बेस, सबसे मेन जो है नाइट्रोजनस बेस, ये क्या होते हैं, ये लिख लीजिए। नाइट्रोजनस बेस की बात करते हैं, लिख लिया है, ठीक है, हो गया है सबका। देखिए नाइट्रोजनस बेस में हम आते हैं तो नाइट्रोजनस बेस को देखें तो ये दो भागों में बटे होते हैं। नाइट्रोजिनस, नाइट्रोजनस बेस बोले तो नाइट्रोजन क्षार जो होते हैं वो दो भागों में बटे होते हैं। एक को बोलते हैं प्यूरीन, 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 ठीक है ना, प्यूरीन, और एक को हम बोलते हैं पायरीमिडीन, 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 प्यूरीन और पायरीमिडीन, ठीक है। नाइट्रोजन यहां भी है और यहां भी है, दोनों में अंतर क्या है? इसमें आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी, केमिस्ट्री कुछ कुछ आप लोगों को मालूम होगी, तो रिंग बनती है, ये आपकी रिंग, ये आपकी रिंग बनी हुई है, इसे हम बोलते हैं सिंगल रिंग, ठीक, बेंजीन रिंग पढ़ी है ना, छह कार्बन की बेंजीन रिंग। तो जब आपकी जैसे सिंगल रिंग आपकी, जैसे ही आपकी सिंगल रिंग आपकी ये पाई जा रही है, कैसी पाई जा रही है, सिंगल रिंग, जिसमें सिंगल रिंग हो वो कहलाता है प्यूरीन, और जिसमें डबल रिंग आ जाए आपकी ऐसे, ये आपका ये बना दिया मैंने, ये जिसमें ऐसे डबल रिंग आ जाए उस डबल रिंग को हम क्या बोलते हैं, पायरीमिडीन, ठीक है ना। ये आपका प्यूरीन और ये हो जाएगा आपका क्या, पायरीमिडीन। समझ में आया, समझ में आया, ठीक है। ऐसे ये रिंग आपकी, ये कहलाएगा आपका पायरीमिडीन और ये कहलाएगा प्यूरीन। प्यूरीन में जो आता है, प्यूरीन में दो चीज आती है, प्यूरीन में कितनी चीज आती है, दो चीज आती है। एक आता है आपका एडिनिन और एक आता है आपका ग्वानिन, एडिनिन और ग्वानिन। ए फॉर एडिनिन ये नाइट्रोजनस बेस है, और जी फॉर ग्वानिन, पूरा नाम लिख लीजिए, ए फॉर एडिनिन और G for guanine, adenine guanine, adenine और ग्वानिन। जैसे हम बोलते हैं ना एटीपी, एटीपी का नाम हम बोलते हैं ना एडिनोसिन, बोले तो नाइट्रोजनस बेस है, यहाँ पर एडिनिन है। एडिनोसिन ट्राई, ट्राई मतलब तीन और पी मतलब फास्फोरस फॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट। जब फॉस्फेट में आपके एडिन, एडिनिन नाइट्रोजनस बेस से तीन आपके फास्फोरस जुड़ते हैं, समझ में है ना, तो ऐसे तो वही नाइट्रोजनस बेस है ये आपका एडिनिन और ग्वानिन। इसमें जो हम पढ़ते हैं पायरिमिडीन में जो पढ़ते हैं तो इसमें भी हम क्या पढ़ते हैं, दो पढ़ते हैं। यदि हम डीएनए पढ़ रहे हैं, यदि हम डीएनए पढ़ रहे हैं तो पायरिमिडीन में हम क्या पढ़ेंगे, साइटोसिन और थाइमिन, साइटोसिन और थाइमिन। लेकिन यदि हम आरएनए पढ़ रहे हैं तो आरएनए में जो आपका पायरिमिडीन होगा, पायरिमिडीन, उसमें हम क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे साइटोसिन और यूरेसिल। क्या पढ़ेंगे, यूरेसिल। यदि आरएनए, आरएनए पढ़ेंगे तो साइटोसिन और थाइमिन की जगह हम पढ़ेंगे यूरेसिल, यू फॉर यूरेसिल। लेकिन यदि हम डीएनए पढ़ रहे हैं तो एडिनिन, सॉरी साइटोसिन और थाइमिन पढ़ेंगे। समझ में है ना? तो आपके डीएनए में जो नाइट्रोजनस बेस होते हैं, डीएनए में नाइट्रोजनस बेस कितने पाए जाते हैं, चार। कौन कौन से, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और आपका थाइमिन। और जो आरएनए होते हैं, आरएनए में जो नाइट्रोजनस बेस होते हैं वो भी होते हैं चार, ये एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल। समझ में आ गया? यदि आए डीएनए और आरएनए में क्या अंतर है, तो डीएनए में चार नाइट्रोजनस बेस पाए जाते हैं, adenine, guanine, cytosine, thymine. RNA में भी चार नाइट्रोजनस बेस पाए जाते हैं, बट उनके नाम है एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल। यूरेसिल और थाइमिन को लेकर के डिफरेंस पाया जाता है डीएनए और आरएनए में। समझ में आ गया? ठीक है। अब देखिए, अब हम बात करें यहाँ पर ये डीएनए की जो डबल हेलिक्स मॉडल है, ठीक है, डीएनए की जो डबल हेलिक्स मॉडल है, एडिनिन को, एडिनिन को और डिटेल से बताएं कि किसमें क्या जुड़ा होता है, कब बोलेंगे एडिनिन, कब बोलेंगे हम थाइमिन, बता दें, बता दें। चलिए ठीक है, देखिए एडिनिन यदि हम देखें, एडिनिन, एडिनिन, एडिनिन कब बोलेंगे, ये आपकी किसमें आते हैं एडिनिन ग्वानिन, प्यूरीन में। प्यूरीन में कैसी रिंग बनती है, सिंगल, हाँ एक रिंग बनती है। और पायरिमिडीन में कितनी रिंग बनती है, डबल रिंग, ठीक है ना। तो देखो हम एडिनिन पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, एडिनिन। कब बोलेंगे हम इसे एडिनिन, तो देखना ये है, ये, ये जैसे आपका क्या है, बेंजीन आपकी रिंग है, ये क्या है आपकी बेंजीन रिंग है। हर ये आपका जैसे हम बोले ये, ये one two three four five और ये क्या है सिक्स, सिक्स कार्बन की आपकी स्ट्रक्चर बनी है।
इसका देखना हर कार्बन के साथ, ये हर कार्बन के साथ क्या लगा होता है, एच लगा होता है, लगा होता है ना। जैसे आपका सी सिक्स और एच सिक्स बोले तो हर कार्बन में एच, हर कार्बन में ये एच मिल करके ऐसी बंद स्ट्रक्चर जो बना लेता है उसे हम बोलते हैं क्या, बेंजीन रिंग, ठीक है ना। तो यहाँ देखना कि कुछ कार्बन में हाइड्रोजन की जगह कुछ और लगा होता है। तो यहाँ देखना फर्स्ट कार्बन में, फर्स्ट कार्बन में कार्बन से अटैच होगा नाइट्रोजन, थर्ड कार्बन में थर्ड का वाला कार्बन जो है उससे अटैच होगा नाइट्रोजन, ठीक है ना। और जो आपका ये सिक्स वाला कार्बन है यहाँ पर अटैच होगा एन एच टू एमीन, और बाकी आपका ये एच, ये आपका एच, ये आपका एच, बोले तो कार्बन से एच अटैच है, कार्बन से एच अटैच है, कार्बन से एच अटैच है। लेकिन इसके फर्स्ट, थर्ड और सिक्स्थ में डिफरेंस देखने को मिलता है। इसके जो फर्स्ट कार्बन होता है उसमें नाइट्रोजन, इसका जो थर्ड कार्बन होता है वहां भी नाइट्रोजन, और जो सिक्स कार्बन होता है वहां पर एमीन लगा होता है। क्या लगा होता है, एमीन। इसीलिए आपका ये क्या है, एडीनिन। ये क्या है आपका, एडीनिन। तो एडीनिन की स्ट्रक्चर ऐसे होती है, समझ में आ गया, ठीक है, एडीनिन। अब हम बात करते हैं ग्वानिन। तो ग्वानिन में भी आपकी ऐसी ही सिंगल रिंग बनेगी, ये आपकी सिंगल रिंग बनेगी, ठीक है, ये सिंगल रिंग हो गई आपकी। इसमें देखना, इसमें भी आपका ये first, second, third, fourth, fifth और ये सिक्स्थ। इसमें भी फर्स्ट कार्बन में आपका ये फर्स्ट कार्बन है और ये आपका थर्ड कार्बन, ये सेकंड कार्बन, ये आपका फोर्थ कार्बन, ये आपका फिफ्थ कार्बन, ये आपका सिक्स्थ कार्बन। तो इसके फर्स्ट कार्बन में भी नाइट्रोजन लगी है, थर्ड कार्बन में भी नाइट्रोजन लगी है, लेकिन सिक्स्थ कार्बन में कीटोन ग्रुप लगा हुआ है। कौन सा ग्रुप लगा हुआ है, ketone, O O O for ketone कहलाता है आपका, ये कीटोन ग्रुप लगा हुआ है। और बाकी आपका ये एच, एच बाकी उसी तरह है, हर कार्बन में तीन कार्बन में कार्बन से हाइड्रोजन लगी। इसे हम बोलेंगे क्या, ग्वानिन। क्या बोलेंगे, ग्वानिन। तो एडीनिन और ग्वानिन में क्या डिफरेंस है ये मालूम चल गया। इसमें एमीन लगा होता है, उसमें कीटोन लगा होता है, समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं पायरिमिडीन की, ठीक है, पायरिमिडीन में आ जाते हैं हम। पायरिमिडीन में देखें, पायरिमिडीन में आ जाते हैं हम, ठीक है, ये देखना पायरिमिडीन में हमें क्या पढ़ना है, हम डीएनए पहले पढ़ रहे हैं तो हमें पढ़ना है साइटोसिन और क्या पढ़ना है, थाइमिन। तो किसे बोलेंगे हम साइटोसिन और किसे बोलेंगे हम थाइमिन, ठीक है, किसे बोलेंगे हम साइटोसिन, किसे बोलेंगे हम थाइमिन। इसमें चूंकि ये किसमें आते हैं, पायरिमिडीन, पायरिमिडीन आपके होते हैं ये पायरिमिडीन। और पायरिमिडीन की सबसे पहली स्पेशलिटी क्या है कि डबल मेम, डबल रिंग पाई जाएंगी, मेम्ब्रेन नहीं डबल रिंग पाई जाएंगी। तो एक पहले हम ये बना लेते हैं, ये ये आपकी प्यूरिन आपकी ये रिंग आपकी, और फिर इसमें एक और रिंग बना करके इसे हम कर देते हैं पायरिमिडीन। ये हो गया आपका पायरिमिडीन, समझ में आ गया ना।
इसमें नंबर दे देते हैं one two three four five six, ये सेवन, ये एट और ये नाइन, ठीक है। ये देखना आप, ये, ये ऐसे आपका रिंग रहेगा। इसमें देखना जो साइटोसिन, अभी हम इसको क्या बना रहे हैं, साइटोसिन बना रहे हैं, सी फॉर साइटोसिन। तो साइटोसिन में क्या होगा, साइटोसिन में आपका ये जो आपका फर्स्ट और थर्ड है, यहाँ नाइट्रोजन लगेगा, इस कार्बन से नाइट्रोजन लगा है, यहाँ थर्ड कार्बन से भी नाइट्रोजन लगा है, ठीक है, यहाँ थर्ड कार्बन से भी नाइट्रोजन लगा है, यहाँ सेवन कार्बन से भी नाइट्रोजन लगा है और यहाँ नाइन कार्बन से भी नाइट्रोजन लगा है। समझ में आ गया? ठीक है, हम क्या पढ़ रहे हैं इसे, साइटोसिन। इसके सेकंड कार्बन में लगा हुआ है ये ओ, ठीक है ना, और इसके फर्स्ट कार्बन में लगा हुआ है एन एच टू। समझ में है ना, ये डिफरेंस है। बाकी और जहां जो है यहाँ एच एच आपका ये बाकी एच कार्बन से हाइड्रोजन लगा रहेगा। समझ में आया? ये है हमारा साइटोसिन। क्या है ये हमारा साइटोसिन, सी फॉर साइटोसिन। यही हम बात करें थाइमीन की, थाइमीन में आएंगे तो थाइमीन में देखना इसमें भी आपकी डबल रिंग बनेगी, ये आपकी डबल रिंग बनेगी, ठीक है, ये आपकी बॉन्डिंग की जाती है। ये देखना इसमें भी हम one two three four five six, ये सेवन, ये एट और ये आपका नाइन। यहाँ भी एन एन और ये आपका एन और ये आपका एन। समझ में है ना? एच जैसे तो नहीं लग रहा आप लोग, एन बना रही हूं मैं, ध्यान रखना ये एन बना है, कहीं कहीं पर जल्दी जल्दी वो नीचे को आ जाता है एन। ये आपका ये ध्यान रखना फर्स्ट में, थर्ड में, सेवन में और नाइन में आपका नाइट्रोजन लगा होता है, ठीक है ये। और यहाँ है आपका सिक्स कार्बन में, यहाँ एमीन की जगह कीटोन और सेकंड में भी कीटोन, ये ये आपका क्या। और एक चीज और, और फिफ्थ कार्बन में जो होता है, यहाँ जो होता है, यहाँ लगा होता है C H three, C H three, यहाँ आपका क्या रहेगा, एक सेकंड, कुछ उल्टा हो गया है, कुछ उल्टा हो गया है, एक सेकंड, एक मिनट रुकना, एक मिनट, कुछ कंफ्यूजन हो गई है यहाँ पर। मैंने आपको जो पायरिमिडीन है, पायरिमिडीन, प्यूरिन और पायरिमिडीन, एक सेकंड, प्यूरीन में आपका मैंने क्या बताया है, एडिनिन ग्वानिन ना, एडिनिन ग्वानिन बताया मैंने, है ना। और ये हो गया है यहाँ पर गड़बड़, देखना जो पायरिमिडीन है, पायरिमिडीन आपके होते हैं सिंगल रिंग वाले। कैसे होते हैं? सिंगल रिंग वाले। ये होते हैं सिंगल रिंग वाले, सॉरी ये होते हैं सिंगल रिंग वाले। और जो आपके ये पायरिमिडीन और प्यूरीन जो होते हैं वो होते हैं डबल रिंग वाले। समझ में है ना? इसे थोड़ी करेक्शन है, ये सही कर लीजिए, हो जाता है कभी कभी। तो इसे आपने जहां या तो जो डायग्राम बनाए हैं ना, अभी आपने जो एडिनिन और ग्वानिन बनाए होंगे प्यूरीन में हम पढ़ते हैं, ये देखना यहाँ पहले ये देखिए, पहले पायरिमिडीन को देख लीजिए। पायरिमिडीन में सिंगल रिंग बनेगी, पायरिमिडीन में डाल लीजिए सिंगल रिंग, ये आपके होंगे सिंगल, सिंगल रिंग, ये आपकी सिंगल रिंग बनेगी।
मैम सिर्फ हेडिंग चेंज करनी है बाकी स्ट्रक्चर तो
हाँ हाँ, हेडिंग चेंज कर सकते हो तो ठीक है, नहीं तो फिर से आप लिख लो, कोई दिक्कत नहीं।
और बॉन्ड भी वही है ट्रायंगल पहले
हाँ, बॉन्ड वगैरह आपकी सब रहेंगे, बस इसको देख लो। जैसे ये है आपका क्या, पायरिमिडीन में सिंगल रिंग बता रही हूं मैं, ठीक है ना। और पाई, पायरी जो प्यूरीन है उसमें डबल रिंग बताऊंगी मैं। तो यहाँ ये, ये यहाँ आप देखना, ये है इसका फर्स्ट, और ये आपका क्या है सेकंड, ये आपका क्या है थर्ड, ये हो गया आपका फोर्थ, ये हो गया आपका फिफ्थ, और ये हो गया आपका सिक्स्थ, ठीक है। यहाँ हम बता रहे हैं किसको, साइटोसिन को। किसको बता रहे हैं, साइटोसिन को। तो यहाँ आपका N और ये आपका N, यहाँ आपका NH2, ठीक है, और यहाँ आपका ये O, यहाँ आपका बाकी C है, ये C है, और इसमें आपका लगा हुआ है हाइड्रोजन। ये आपका जैसे कार्बन है यहाँ पर तो यहाँ लगेगा हाइड्रोजन, यहाँ आपका कार्बन है तो यहाँ लगेगा आपका हाइड्रोजन। ये आपका क्या है, साइटोसिन है। ये क्या है आपका, साइटोसिन है। समझ में आ गया ना। अब देखना थाइमीन बताऊंगी तो थाइमीन में भी आपका क्या बनेगा, सिंगल रिंग ही बनेगा, ये सिंगल रिंग बनेगा। इसमें आपका ये फर्स्ट कार्बन है, ये सेकंड कार्बन, ये third carbon, fourth carbon, fifth carbon, ये सिक्स्थ कार्बन। यहाँ भी नाइट्रोजन, यहाँ भी नाइट्रोजन, यहाँ कीटोन, यहाँ कीटोन, और यहाँ CH3 methyl group लगता है। पांचवें कार्बन से मैथिल ग्रुप लगता है, इसे बोलते हैं हम थाइमीन। क्या बोलते हैं इसे, थाइमीन। समझ में आ रहा है ना? थोड़ा सा रिंग को लेकर के वो डिफरेंस हो गया है, उसे आपको करेक्ट करना है। ये आप डाल लीजिए। अब मैंने पायरिमिडीन जो डाला है और इसमें आपका सिंगल रिंग लिख दिया है मैंने, सिंगल रिंग वाले हैं। अभी मैंने इसको डबल रिंग बोल दिया था, ठीक है। चलिए अब यदि हम बात करें आरएनए में पढ़ें, जैसे आरएनए में यदि हम पढ़ेंगे तो आरएनए में थाइमीन की जगह क्या पढ़ेंगे हम, यूरेसिल पढ़ेंगे। तो यूरेसिल में भी आपकी क्या बनेगी, सिंगल रिंग बनेगी। क्या बनेगी, सिंगल रिंग।
इसमें भी आपका ये फर्स्ट कार्बन, ये सेकंड कार्बन, ये third carbon, fourth carbon, fifth carbon और ये सिक्स्थ कार्बन। यहाँ एन, यहाँ एन, यहाँ ओ, यहाँ आपका ओ और यहाँ आपका सीधे एच और ये आपका एच। ठीक है, समझ में आया? हो गया, लिख लिया। अब आप उसमें आ जाइए जो आपका मैंने बताया है, हाँ यूरेसिल हो गया, थाइमीन हो गया और आपका साइटोसिन हो गया। ठीक है, अब हमें बताना है, किसको बताना है? एडिनिन और ग्वानिन को, एडिनिन और ग्वानिन को। ठीक है, ये आपके डबल रिंग में आएंगे। ये देखना, ये अभी मैंने एडिनिन को बता रही हूं मैं, एडिनिन और ये आपके ग्वानिन, ये आपके किस क्या कहलाते हैं? प्यूरीन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्यूरीन। इसमें कैसी रिंग बनेगी? डबल। ये आप डाल लेना double ring, double ring, ring. ठीक है, यहाँ थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है तो यहाँ प्यूरीन होते हैं डबल रिंग वाले। ठीक है, अब एडिनिन की देखना, ये स्ट्रक्चर बना रही हूं मैं, ये एडिनिन है, इसमें आपकी डबल रिंग बनेगी। ठीक है, ये हो गया आपका, ये, ये आपका first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon, fifth carbon, ये सिक्स्थ कार्बन, ये सेवन कार्बन, एट कार्बन और नाइन कार्बन। सबसे पहले यहाँ फर्स्ट कार्बन में नाइट्रोजन लगेगा कार्बन से, थर्ड कार्बन के कार्बन से भी क्या लगेगा? नाइट्रोजन, सेवन कार्बन के से भी आपका नाइट्रोजन और नाइन कार्बन से भी क्या लगेगा? नाइट्रोजन। समझ में आ गया? और सिक्स कार्बन से क्या लगेगा आपका? एमीन। क्या लगेगा? एमीन। हो गया। यहां आपका क्या लगेगा? एच। ये आपका क्या है? एच। ठीक है, ये हो जाएगा। लिख लिया। अब आप आइए किसमें, ये, अ, ग्वानिन के स्ट्रक्चर में, एडिनिन और ग्वानिन के स्ट्रक्चर में। ग्वानिन में देखिए, ग्वानिन में आपका कीटोन ग्रुप लगा देना है, एमीन को छोड़ करके क्या लगा देना है? कीटोन ग्रुप लगा देना, बाकी आपका पूरा वही स्ट्रक्चर रहेगा। यहां बस आपका कीटोन ग्रुप लग जाएगा।
लिख लिया, ये हो जाएगा, ये हो गया आपका, ये, ये हो गया फर्स्ट कार्बन, ये हो गया थर्ड कार्बन, ये हो गया सेवन कार्बन, ये हो गया नाइन कार्बन, ये एट कार्बन में हाइड्रोजन लगेगा, ये फोर्थ कार्बन है, ये आपका फिफ्थ कार्बन है और ये सिक्स कार्बन में लगेगा आपका कीटोन ग्रुप। यहाँ क्या लगेगा आपका एच। ठीक है, हो गया। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं, एक सेकेंड, फास-, phosphoric acid, sorry pentose, पहले शुगर डालो आप, pentose sugar, pentose sugar, pentose sugar, purine में एडिनिन ग्वानिन बताया ना इसमें, ठीक है। पेंटोज शुगर देखिए ये है आपका पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर। मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले कौन सी शुगर आपकी डिस्कवर की गई है, डीऑक्सीराइबोज। पहले डीऑक्सीराइबोज और फिर आपकी राइबोज शुगर, ठीक है ना। पहले आपकी फाइंड की गई है डीएनए की ही शुगर, जिसे हमने बोला था डीऑक्सीराइबोज। क्या बोला था, डीऑक्सीराइबोज। ये आपकी डीऑक्सीराइबोज शुगर पढ़ रहे हैं हम, डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। पांच कार्बन वाली शुगर, तो इसकी स्ट्रक्चर हम ऐसे बनाएंगे ये, ठीक है। इसका नाम है वन टू थ्री फोर, और फोर से इसे हम फाइव नहीं पढ़ेंगे, ये फाइव नहीं है, फोर से ही इसका अटैच होता है पांचवा कार्बन, इसे पढ़ेंगे हम फाइव। क्या पढ़ेंगे, इसे फाइव। हर कार्बन में आपका यहाँ आपका ये ओ, ओ लगा होता है, ठीक है, ओ ग्रुप, समझ में है ना। हर कार्बन में ये कार्बन है, हर कार्बन में आपका एच और क्या लगा होता है, ओ एच, एच और ओ एच लगा होता है, ठीक है। यहाँ देखना, ये मैं आपका राइबोज शुगर पहले, पहले राइबोज पढ़ो और फिर मैं बताती हूँ डीऑक्सी कैसे होता है ये। तो देखना हर कार्बन में एच और ओ एच हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहलाता है। ये ओ एच को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्सिल।
ठीक है। एल्कोहल भी जैसे C H three O H इसे पढ़ा है ना, मैथिल एल्कोहल, ठीक है। तो इसी तरह इसे हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी बोलते हैं, OH को हाइड्रोक्सिल ग्रुप। तो यहाँ हर कार्बन में आपका क्या लगा होता है, एच ओ एच, ठीक है। यहाँ आप देखोगे यहाँ H और ये H, इसका जो O है वो आपका यहाँ लगा हुआ है, समझ में आया। यहाँ आप देखना कि जब हम डीएनए पढ़ेंगे, डीएनए पढ़ेंगे तो डीएनए का जो सेकंड कार्बन है, सेकंड कार्बन की एक ऑक्सीजन क्या होती है, ये यहाँ से डिलीटेड होती है। हर कार्बन में जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ ये ऑक्सीजन ओ, ओ एच हाइड्रोक्सिल कहलाता है ना, तो जब हम डीएनए की पेंटोज शुगर पढ़ते हैं तो इसके सेकंड कार्बन में खाली आपका एच एच मिलता है। क्या मिलता है हमें, एच एच मिलता है। ये आपका ये मिलेगा आपका यहाँ पर खाली आपका इस कार्बन में H और ये आपका H मिलेगा। ये कार्बन सेकंड है तो यहाँ H H मिलेगा। यहाँ से सेकंड कार्बन से ऑक्सीजन डिलीटेड होती है, ऑक्सीजन एब्सेंट होती है, इसलिए इस पांच कार्बन वाली शर्करा को हम क्या बोलते हैं, पेंटोज शुगर। ये पांच कार्बन की जो शुगर है पेंटोज, लेकिन ऑक्सीजन डिलीट हो जाने के कारण deoxy, deoxy ribose pentose sugar, deoxy ribose sugar, या कि पांच कार्बन की है तो पेंटोज शुगर। समझ में आया ना। लेकिन यदि हम आरएनए पढ़ेंगे, आरएनए पढ़ेंगे तो आरएनए में ये OH प्रेजेंट रहेगा, तो उसे फिर हम बोलेंगे राइबोज शुगर, ठीक है। राइबोज शुगर क्या कहला जाएगी, ऐसे ये सीधे आपके ये पांच कार्बन, ये, ये वन, ये टू और आपका थ्री और ये आपका फोर, और फोर से ही आपका लगा होता है पांचवा कार्बन। समझ में आया। ये होता है यहाँ ओ, ये पांचवें कार्बन का, ये पांचवें कार्बन में भी हम H और H लिखते हैं या सी एच टू कर देते हैं, कहीं कहीं पर सी एच टू डायरेक्ट लिखा होता है। तो इसका O जो है ये पांचवें कार्बन का है ये, या, लेकिन लगाते इसको यहाँ पर है, समझ में आया ना। यहाँ जो सेकंड कार्बन रहेगा तो ये कार्बन में यहाँ H और ये OH, यहाँ आपका H और ये OH, थर्ड कार्बन में भी इसी तरह H और OH। तो ये आरएनए है, ये क्या है, आरएनए है। ये आपकी क्या है, राइबोज शुगर है। ये क्या है, राइबोज शुगर, क्योंकि इसके सेकंड कार्बन में ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ठीक है, सेकंड कार्बन में ऑक्सीजन डिलीट नहीं होती है, इसलिए इसे राइबोज बोलते हैं। और ये डीएनए की शुगर है, ये डीएनए की शुगर है क्योंकि इसके सेकंड कार्बन में एक ऑक्सीजन डिलीट हो गई है, इसलिए इसे हम बोलते हैं डीऑक्सी राइबोज शुगर। समझ में आ गया?
ठीक है, क्लियर। तो नाइट्रोजनस बेस और आपका पेंटोज शुगर बता दिया मैंने। अब आपको आना है फास्फोरिक एसिड, जो आपका एच थ्री पी ओ फोर है, एच थ्री पी ओ फोर। तो एच थ्री पी ओ फोर में ये फास्फोरस, ये आपका ओ एच, ये आपका ओ एच, ये आपका ओ एच और ये डबल बॉन्ड ओ, ये होती है स्ट्रक्चर ऑफ फास्फोरिक एसिड। ये है phosphoric, phosphoric, phosphoric structure, phosphoric, phosphoric acid. H three P O four को हम क्या बोलते हैं, फास्फोरिक एसिड। तो फास्फोरिक एसिड लिख लेना, एसिड, फास्फोरिक एसिड स्ट्रक्चर। ठीक है, ये तीनों चीज मिलकर के डीएनए की एक संरचना बनाती। इन तीनों चीजों के मिलने से एक डीएनए की कैसी संरचना बनती उसको देख लेते हैं हम। ठीक है, हो गया, चलिए देखना। डीएनए की जो वाटसन और क्रिक मॉडल दिया गया है, डबल हेलिक्स मॉडल, तो आपने ऐसे पढ़ा है कि डीएनए जो होता है, डीएनए भी दोहरे धागे का होता है, तो इसका एक धागा आपका ऐसे आता है, ऐसे, ये कहलाया एक हेलिक्स। ठीक है, और दूसरा आपका ऐसे आएगा, ऐसे, और ये आपका ऐसे जाएगा, ये हो गया दोहरा धागा। सेम इसी तरह क्रोमेटिन भी दोहरा होता है, सेम इसी तरह आपका क्रोमोसोम भी दो क्रोमेटिड से बना होता है। ये डीएनए पढ़ रहे हैं हम, तो डीएनए में भी आपके दो धागे हैं, समझ में है ना। तो ये, ये डीएनए का एक थ्रेड कहलाएगा, ये डीएनए का सेकंड थ्रेड कहलाएगा, समझ में है ना। अब इनके बीच में आपके क्या पाए जाते हैं, इनके बीच में नाइट्रोजनस बेस, जो वही जो एडिनिन गुआनिन पढ़ाया मैंने, तो इतने भाग में एक आपका ऐसे एक मोड़ में आपके कितने होते, पांच जोड़ी, पांच जोड़ी आपके नाइट्रोजनस बेस। और यदि पूरा एक हेलिक्स किसे बोलेंगे, जैसे ये और ये, ये कहलाएगा आपका ऐसा आया और ऐसा हो गया, ये कहलाएगा एक हेलिक्स। तो एक हेलिक्स में पांच इधर और पांच इधर, तो पांच और पांच कितने हो गए, दस। तो डीएनए के, डीएनए के ए वन हेलिक्स मॉडल में, वन हेलिक्स मॉडल में टेन पेयर कितने होते हैं, टेन पेयर नाइट्रोजनस बेस पाए जाते हैं, दस जोड़ी नाइट्रोजनस बेस होते हैं। ठीक है, समझ में है ना। ये नाइट्रोजनस बेस आपके ऐसे आपके बीच बीच में ये आपके ऐसे जुड़े होते हैं बॉन्ड के द्वारा, ये ऐसे। इसकी एक हेलिक्स की जो लेंथ होती है वो थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम होती है। कितनी होती है, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम। समझ में है ना, ये ध्यान रखना। ये एक थ्रेड, ये आपका एक धागा दूसरे धागे से कितनी दूरी पर है, तो ये बीस एंगस्ट्रॉम, बीस एंगस्ट्रॉम। समझ में आया ना।
ये नाइट्रोजनस बेस, जैसे आप देखना ये एडीनिन है और ये आपका क्या है एडीनिन, और ये थाइमिन, ये ग्वानिन है और ये आपका क्या है साइटोसिन। हमेशा ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड और एडीनिन और थाइमिन के बीच में डबल बॉन्ड होते हैं, समझ में है ना। तो जैसे ये नाइट्रोजनस बेस और ये नाइट्रोजनस बेस, दो नाइट्रोजनस बेस के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो 3.4 एंगस्ट्रॉम। जैसे यहाँ देख लो थाइमीन और इस साइटोसिन के बीच की डिस्टेंस जो रहेगी वो 3.4 एंगस्ट्रॉम। समझ में आया? अभी और इसको और अच्छे से बताएँगे, अभी ये आउटर स्ट्रक्चर में इतना बता दे रहे हैं। आपके ये क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड कहलाते हैं, जो आपके नाइट्रोजनस बेस को जोड़ने का काम करते हैं। इन बॉन्ड को हम बोलते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या बोलते हैं? Hydrogen bond. दो हाइड्रोजन बॉन्ड के बीच की डिस्टेंस, जैसे ये हाइड्रोजन बॉन्ड इस बॉन्ड से कितनी दूरी पर है, तो ये होता है 2.8 एंगस्ट्रॉम। कितना होता है? 2.8 एंगस्ट्रॉम। दो हाइड्रोजन बॉन्ड के बीच की जो डिस्टेंस है, ये बॉन्ड है तो दोनों के बीच की डिस्टेंस 2.8 एंगस्ट्रॉम।
थ्री पॉइंट फोर वो से वो हमारा
हाँ नहीं, एडीनिन और एडीनिन, ये एडीनिन और ये है आपका थाइमिन, तो एक बॉन्ड और ये दो बॉन्ड, तो दो बॉन्ड के बीच की जो डिस्टेंस है, जैसे आपका ग्वानिन और ये साइटोसिन, तो यहाँ तीन बॉन्ड हैं, तो जैसे इसके और इसके बीच की 2.8 और इसके और इसके बीच की भी 2.8। समझ में आ गई है? समझ में आ गई है? ठीक है, ठीक है। चलिए, तो कहना चाहिए कि जो 34 एंगस्ट्रॉम है वो पूरा एक हेलिक्स, और एक हेलिक्स में कितने नाइट्रोजनस बेस आते हैं? 10 जोड़ी। जैसे यहाँ पर बनेंगे 5 और यहाँ पर बन जाएँगे 5, तो 5 और 5, 5 इधर और 5 इधर 10, और 10 और 10 तो 10 पेयर हो जाएँगे, हो जाएँगे ना? 10 और 10 20, 20 को आप क्या बोलोगे? 10 जोड़ी बोलोगे ना। तो इस तरह से 10 जोड़ी से एक डीएनए के स्ट्रक्चर हम बनाते हैं। अब देखो कैसे आपकी ये बनती है इंटरनल स्ट्रक्चर। ये तो हमने पढ़ी है, टाइम अभी है, टाइम अभी है, टाइम थोड़ा सा समझिए, इसको समझ लो, पूरा डीएनए हो जाए, क्योंकि बहुत सारा देखो पढ़ाने के लिए तो मुझे ये लगता है कि ये पढ़ा दूँ ये पढ़ा दूँ, लेकिन आपका थोड़ा सा आप लोग परेशान होने लगते हो कि जल्दी सिलेबस हो जाए, कम पढ़ें हम। कम पढ़ने का फिर ये रीजन रहेगा कि पता चलेगा कि जो जो आपका वो टॉपिक छूट जाएगा उससे यदि आपके क्वेश्चन आ गए तो आपसे नहीं बनेंगे। तो हम सोच रहे हैं कि जो टाइम दिया गया है उसमें मैं आपको ज्यादा से ज्यादा कवर करवा दूँ आपके टॉपिक, जिससे इस टॉपिक से यदि क्वेश्चन आए तो आपके ना बने। ठीक है, जैसे अभी कभी आगे के बैच में अभी जो हो गया वहाँ जल्दी थी तो ये टॉपिक छूटा है, वहाँ पर पढ़ाया है, ऊपर ऊपर पढ़ाया है।
वो इतनी बताया था बस ये
डिटेल ज्यादा नहीं बताया है, ठीक है ना। तो इसलिए फिर जैसा टाइम होता है फिर वैसे लेना पड़ता है, क्या करें। और फिर कुछ तुम लोगों की कमी हो जाती कि ब-, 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 पढ़ना नहीं चाहते हो ज्यादा, ऊपर निकलने लगता है आपके, ठीक है। और वहीं जब एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा तो फिर सब कुछ समझ में आ जाएगा कि काश पढ़ लिए होते, ठीक है। चलो देखो इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, जो डीएनए अभी ऐसे बताई है, यदि इसकी स्ट्रक्चर देखी जाए तो कैसी होती है, देखना। हम लिखेंगे internal structure, internal structure of DNA, internal structure of DNA, ठीक है। देखना इसमें आपका जो नाइट्रोजनस बेस होते हैं, एक चीज और देख लेना यहाँ पर, न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड, जैसे आ जाए न्यूक्लियोटाइड क्या है, एक आ जाए आपका न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड क्या है, न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड क्या कहलाते हैं। तो डीएनए का जो एक ये थ्रेड है ना, ये थ्रेड, इस थ्रेड में आपके क्या है, नाइट्रोजनस बेस भी है, फास्फोरिक एसिड भी है और पेंटोज शुगर भी है। इन तीनों को इकट्ठा मिला करके जो स्ट्रक्चर बनती है वो डीएनए का धागा कहलाएगा। इस धागे को ही हम बोलते हैं न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड। तो डीएनए दो न्यूक्लियोटाइड से मिलकर के बनी क्वाइलेड स्ट्रक्चर होती है। डीएनए में कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं? दो। एक न्यूक्लियोटाइड वो हो गया और एक न्यूक्लियोटाइड और अपन ऐसे कर दें तो ये डीएनए बन गया, समझ में ना। तो न्यूक्लियोटाइड क्या है? न्यूक्लियोटाइड है नाइट्रोजनस बेस, जो हम एडी, चार पढ़ेंगे, adenine, guanine, cytosine, thymine. Nucleo nitrogenous base में हम पढ़ेंगे एडीनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन, ठीक है ना। ये हो गए नाइट्रोजनस बेस। फिर आ जाएगा आपका पेंटोज शुगर, ठीक है, पांच कार्बन की जो डीऑक्सीराइबोज शुगर पढ़नी है हमें, और प्लस हम पढ़ेंगे यहाँ phosphoric, phosphoric acid, phosphoric acid जिसका फॉर्मूला लिखा है मैंने एच थ्री पी ओ फोर, ठीक है। इन सभी को तीनों को मिला करके जो बनता है वो क्या कहलाता है? न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड। क्या कहलाता है? न्यूक्लियोटाइड। यदि न्यूक्लियोटाइड में से ये फास्फोरिक एसिड को हटा दो, यदि आप, यदि हम इस फास्फ, ये न्यूक्लियोटाइड हो गया, न्यूक्लियोसाइड किसे बोलेंगे? न्यूक्लियोसाइड कहलाएगा नाइट्रोजनस बेस और प्लस पेंटोज शुगर। यदि इसमें फास्फोरिक एसिड न जोड़ें तो ये आपका क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड है नाइट्रोजनस बेस और आपका फास्फोरिक एसिड नहीं होगी उसमें, पेंटोज शुगर। शुगर और नाइट्रोजनस बेस को हम बोलते हैं न्यूक्लियोसाइड। एस फॉर शुगर, तो शुगर तो रहेगी, क्या नहीं रहेगी? फास्फोरिक एसिड नहीं रहेगी। समझ में आ गया? तो इस तरह से दो वर्ड ऐसे भी आ सकते हैं कि what is the nucleotide, what is the nucleoside. Nucleotide क्या है, न्यूक्लियोसाइड क्या है, ठीक है। अब देखना जब हम डीएनए की स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो इसमें आपका पेंटोज शुगर, पेंटोज ये लिखा है पेंटोज पांच कार्बन की पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर आपकी फास्फोरिक एसिड से, फास्फोरिक एसिड से जो H three P O four है, या तो थ्री फाइव या फाइव थ्री डायरेक्शन में, डायरेक्शन में लगी होती है, लगी होती है। जो डीएनए में डायरेक्शन चलता है वो क्या चलता है, तीन से पांच कार्बन में या कि पांच से तीन कार्बन में, ये भी ध्यान रखना है। जो डीएनए की संरचना बनती है तो उसमें शुगर और फास्फोरस का जुड़ने का जो फैशन होता है वो थ्री फाइव या कि फाइव थ्री, एक साइड यदि थ्री फाइव है तो दूसरी साइड फाइव थ्री रहेगा, ठीक है। अब देखो, अब हम बनाते हैं डायग्राम, ये देखना ऐसे ये दस होते हैं, दस इस तरफ और दस इस तरफ। मैं आपको केवल दो तीन बना करके बताऊंगी, ठीक है। बाकी दस जोड़ी जो मैंने लिखवा दिया है तो वो दस जोड़ी ही होते हैं। देखो एक तरफ हमने ऐसे बनाया ना, इसे हम कैसे पढ़ेंगे ये देखना, वन, ये हो गया आपका, एक सेकेंड, एक minute, one two three four five, हाँ इसे हम ऐसे काउंट करें, वन टू थ्री, ये हो गया फोर, और फोर से ही क्या जुड़ा होता है, फाइव जुड़ा है ना, अभी बताया ना मैंने। तो इसी तरह ये वन टू थ्री और ये आपका फोर, और फोर की जगह हम इसको हम फाइव भी बोल सकते हैं क्योंकि फोर फाइव एक ही कनेक्टेड होते हैं, समझ में ना। यहाँ हम बनाएंगे कैसा, इसको उल्टा कर देंगे, अब हम इसको ऐसा डायग्राम बना देंगे, ऐसा एक डायग्राम एक तरफ का ऐसा बनाओगे और एक तरफ का ऐसा बनाओगे। अब देखना इसमें ये क्या है आपका, जैसे वन टू थ्री और ये फोर, और फोर से क्या जुड़ा है फाइव, तो ये हो गया आपका फाइव। ये भी आपका क्या है, ये आपका फाइव और ये क्या है थ्री, और ये क्या है आपका फाइव। ये वन टू थ्री और ये आपका फोर फाइव, ये हो गया फाइव, ठीक है। और ये वन टू थ्री और ये हो जाएगा आपका क्या, ये थ्री, और यहाँ आपका आगे रहेगा फाइव। समझ में आया ना।
ये है आपका शुगर, ये क्या है? शुगर, पांच कार्बन की ये है शुगर। अब शुगर से सबसे पहले देखो कि कैसे फास्फोरस जुड़ती है। तो जैसे ये तीन से आपका निकलेगा और कहाँ जुड़ेगा? पांच में, ये आपका पांच में, और ये आपका बीच में फास्फोरिक एसिड, ये तीन से निकलेगा और कहाँ जुड़ेगा आपका? पांच में, तो ये हो गया फास्फोरिक एसिड। यहां देखना आप, ये पांच से निकलेगा, समझ लो इसे, नीचे सिर मत करो ऊपर करो, ये पांच से निकलेगा और कहाँ जुड़ेगा? ये तीन से जुड़ेगा, तो यहाँ बीच में क्या होगी? फास्फोरस। ये पांच से निकलेगा और यहाँ ये किससे जुड़ेगा? तीन से, ये हो गया फास्फोरिक एसिड। यहाँ ये फिर आपका ये पांच से निकलेगा और नीचे यदि एक और बनाए तो वो आपका कहाँ जुड़ेगा? तीन में जुड़ेगा। तो थ्री फाइव और फाइव थ्री डायरेक्शन समझ में आ गया, ठीक है ना। देखना ये फास्फोरस है, फास्फोरस और शुगर के बीच में कितने बॉन्ड है? एक फास्फोरस दो शुगर से आपकी जुड़ी हुई है और कितने बॉन्ड है इनके बीच में? दो। तो दो को क्या बोलते हैं? Di, di phospho di ester bond, ये हो जाएगा फास्फो डाई ईस्टर, डाई नहीं बोलेंगे, फास्फो। ये बॉन्ड जो आपके नाम है, इन बॉन्डों का नाम है phospho, phospho di ester bond, phosphodiester bond बोलेंगे इनको। फास्फोरस डीएनए में फास्फोरस शुगर से जिन बॉन्ड के द्वारा जुड़ी होती है उन बॉन्ड का नाम क्या है? तो फास्फो डाई ईस्टर बॉन्ड, ठीक है ना। हाँ, दो बॉन्ड हैं, फास्फोरस तो फॉस्फो, फिर दो बॉन्ड है तो डाई और ईस्टर बॉन्ड बोलेंगे इसे। समझ में आ गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि एक शुगर, एक शुगर, ये, ये एक न्यूक्लियोटाइड है, ये एक न्यूक्लियोटाइड है। क्यों न्यूक्लियोटाइड है? क्योंकि देखो यहाँ शुगर हो गई, फास्फोरस हो गई और यही हाइड्रोजन से ये जोड़ दिया मैंने एडिनिन, तो आपका ये नाइट्रोजनस बेस भी आ गया। नाइट्रोजनस बेस, पेंटोज शुगर और फास्फोरिक एसिड, इसको मिलाकर के हम क्या बोल देंगे? न्यूक्लियोटाइड। समझ में आ गया ना। और जैसे अभी इसको यदि हमने ये, ये, ये जैसे इसमें नहीं जुड़ा है, जैसे ये है आपका शुगर और फास्फोरस है, तो ये आपका कुछ नहीं कहलाएगा अभी, क्योंकि या तो हमने पढ़ा है न्यूक्लियोसाइड और या कि न्यूक्लियोटाइड, तो न्यूक्लियोसाइड में नाइट्रोजन बेस जोड़ना जरूरी होता है। समझ में आ गया। यहाँ देखना जैसे ये एडिनिन जोड़ा हमने यहाँ पर, अब हम ले लेते हैं ये नाइट्रोजनस बेस, तो नाइट्रोजनस बेस जो होते हैं ये है नाइट्रोजनस बेस, ये एडिनिन, हमेशा एडिनिन थाइमीन से जुड़ता है, एडिनिन और थाइमीन, तो एडिनिन और थाइमीन के बीच में ये डबल बॉन्ड आते हैं, ये आपका थाइमीन होगा। और ये यहाँ देखोगे ये नाइट्रोजनस बेस और शुगर के बीच में जो ये, ये वाला जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्ड कहलाता है। क्या कहलाता है? हाइड्रोजन। और दो नाइट्रोजनस बेस के बीच में भी जो बॉन्ड पाए जाते हैं वो भी हाइड्रोजन बॉन्ड कहे जाते हैं। ये भी आपका क्या है? हाइड्रोजन।
ये भी आपका हाइड्रोजन बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड, और ये भी आपके क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड ही है, हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो हम डीएनए में दो बॉन्ड पढ़ते हैं, एक हाइड्रोजन बॉन्ड और एक हम फास्फोडाइईस्टर बॉन्ड। समझ में आ गया? ठीक है, तो इस तरह से एडिनिन थाइमिन से जुड़ जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे ये, ये आपका ग्वानिन आएगा, ये ग्वानिन और ग्वानिन साइटोसिन से जुड़ता है, तो हमेशा इनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड आते हैं। कितने आते हैं? ट्रिपल बॉन्ड। ये जो हम जोड़ रहे हैं, आपको पता है कि एडिनिन और ग्वानिन हमने पढ़ा है प्यूरिन में, और साइटोसिन और थाइमिन में पढ़ा है हमने काय में, पायरिमिडिन में। समझ में आया ना? तो इसको ए और जी को जोड़ना चाहिए ना, सी और टी को जोड़ना चाहिए। लेकिन आपके एक वैज्ञानिक आए थे चारगाफ, चारगाफ साइंटिस्ट आया, आए थे, तो उन्होंने ए जी और सी टी को आपका ऐसे, जैसे ए जी और आपका ऐसे लिख दिया था, अनुपात के रूप में उन्होंने जोड़ा था। ये ए और ये, ये ए जी और आपका यहाँ पर टी और थाइमीन और साइटोसिन ऐसे, तो ऐसे आपका था, ऐसे जोड़ा था। ये, ये आपके क्या है, बराबर, ये आपके ऐसे बराबर काउंट किया गया, तो अनुपात लिया था, ऐसे अनुपात में जोड़ा था एडिनिन थाइमीन से और ग्वानिन साइटोसिन से, ऐसे। तो ये चारगाफ का आपका तुल्यांकी नियम कहलाता है, तो अनुपातिक नियम। चारगाफ ने बताया था कि एक न्यूक्लियोटाइड के जो एक न्यूक्लियोटाइड होता है वो दूसरे न्यूक्लियोटाइड के बराबर होता है, एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड के बराबर होता है। बोले तो एडिनिन ग्वानिन, ये adenine guanine equal cytosine thymine के, समझ में है ना, ऐसे। लेकिन फिर इन्होंने जो डीएनए में इनके जुड़ने का जो रेशियो बताया था, तो वो ऐसे अनुपात के रूप में लिया था इन्होंने कि ए टी से जुड़ेगा और जी सी से जुड़ेगा। समझ में आ गया ना? तो इसलिए आपका ये ऐसे जुड़ता है। तो हमेशा एडिनिन से थाइमिन, ये ध्यान रखना, ग्वानिन से साइटोसिन, या ऐसा भी लिख सकते हो साइटोसिन से ग्वानिन, थाइमिन से एडिनिन, लेकिन कभी ऐसा नहीं लिख सकते कि एडिनिन से आप क्या लिख दो, ग्वानिन, ऐसा नहीं लिख सकते।
सेम प्रोसेस आरएनए में रहेगी, बस साइटोसिन की जगह
यूरेस आपका थाइमिन की जगह साइटोसिन तो रहेगा, थाइमिन की जगह यूरेसिल रहेगी। समझ में आ गया? यहाँ आप देखना, जैसे आपका ये जी हो गया, यहाँ हमने सी और ये आपका ट्रिपल बॉन्ड और ये आपका जी कर दिया, ये तो ये ये जो बॉन्ड है ये हाइड्रोजन बॉन्ड है, ये जो बॉन्ड है ये भी हाइड्रोजन बॉन्ड है। समझ में आ गया ना? तो ऐसे अभी एक दो तीन बनाए, फिर से आपका रिपीट हो जाएगा थाइमीन एडिनिन, फिर आपका चलने लगेगा आपका ग्वानिन साइटोसिन, ऐसे आपके द, बोले तो आपके दस, दस इधर और दस इधर, तो दस और दस बीस, बीस का मतलब बोले तो दस जोड़ी, दस जोड़ी। हाँ, तो ऐसा एक हेलिक्स जब आएगा तो अभी जैसे मैंने तीन बनाए ना, ए जी और सी, और फिर आपका ये टी और फिर आपका जी आपका ऐसे आ जाए, तो ये पांच, और फिर इसको जब मैं ऐसे मोड़ूंगी तो फिर आपका ये आ जाएगा जी, ये आपका जी में खत्म हुआ, यहाँ आपका जैसे, अ, सी से हमने कर दिया स्टार्ट, फिर आपका ये मैंने कर दिया टी से स्टार्ट कर दिया, फिर आपका ये, अ, ग्वानिन स्टार्ट हो गया जी से, ठीक है, फिर स-, स-, आपका ये सी आ गया और फिर आपका ये ए फॉर एडिनिन आ गया, समझ में है ना ऐसे। तो पांच ये और पांच ये दस, और इसी तरह दूसरे धागे का ये पांच और पांच दस, तो कितने, एक डीएनए के एक हेलिक्स में दस जोड़ी, दस जोड़ी आपके नाइट्रोजनस बेस होते हैं, समझ में ना। और इसकी पूरी लेंथ जो होती है, एक डीएनए हेलिक्स की जो लेंथ आती है वो चौंतीस एंगस्ट्रॉम आती है। कितनी आती है? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। समझ में आ गया ना। यहाँ आपका एक न्यूक्लियोटाइड ये है और एक न्यूक्लियोटाइड ये है, तो इस न्यूक्लियोटाइड की इस न्यूक्लियोटाइड के बीच की जो डिस्टेंस है वो बीस एंगस्ट्रॉम है, समझ में है ना। ये हाइड्रोजन बॉन्ड इस हाइड्रोजन बॉन्ड से कितनी डिस्टेंस पर है? टू पॉइंट एट की डिस्टेंस पर, टू पॉइंट एट की डिस्टेंस पर। ये एडिनिन ग्वानिन से कितनी दूरी पर है? ये थ्री पॉइंट एट एंगस्ट्रॉम, three point four, sorry, three point four, three point four, three point four की डिस्टेंस पर है, समझ में आ गया, ठीक है। तो ऐसे ये मैंने आपको डीएनए की स्ट्रक्चर पढ़ाई है। डीएनए की स्ट्रक्चर काफी इंपॉर्टेंट है। डीएनए की स्ट्रक्चर के बारे में कुछ भी, प्यूरीन क्या है, पायरिमिडीन क्या है, एडिनिन किससे जुड़ता है, एडिनिन थाइमिन के बीच में कितने बॉन्ड है, डीएनए शब्द किसने दिया, डीऑक्सीराइबोज शुगर क्या है, ठीक है, न्यूक्लिन क्या है, ऐसे करके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं जो आपके पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। इस चीज को हम बहुत औ-, अभी और भी इसके अंदर है काफी चीजें, लेकिन आपके लिए अभी मैं इतना ही पढ़ाऊंगी। अभी आप जब ये बायोटेक्नोलॉजी पढ़ते हो, बायोटेक्नोलॉजी में जब हम जेनेटिक इंजीनियरिंग पढ़ते हैं तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में सबसे पहले इसी डीएनए को पढ़ाया जाता है बहुत अच्छी तरीके से, समझ में है ना। तो आज की क्लास का ये डीएनए स्ट्रक्चर था, डीएनए स्ट्रक्चर मैंने बता दिया है। और डीएनए के बाद आरएनए का भी मैंने बताया। आरएनए भी आपका कितने प्रकार का होता है? आरएनए आपका एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए। आरएनए के कितने प्रकार होते हैं? तीन। आरएनए तीन प्रकार का होता है। आरएनए कितने प्रकार का? तीन। एक होता है आपका एमआरएनए, एक आपका होता है टीआरएनए और एक होता है आर आर एन ए, ठीक है। इनके भी आपके अलग अलग कार्य हैं। M messenger ribonucleic acid, DNA का मैसेज जो साइटोप्लाज्म में लेकर के आता है उसे बोलते हैं हम M R N A, messenger ribonucleic acid, ठीक है ना। इसे हम क्या बोलते हैं, मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड। ये जो जैसे न्यूक्लियस में ये डीएनए होता है तो डीएनए का मैसेज एमआरएनए के द्वारा आता है, ये ट्रांसफर राइबोन्यूक्लिक एसिड, समझ में है ना, ट्रांसफर राइबोन्यूक्लिक एसिड, सर को बोल दो ट्रांसफर राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो ये इस मैसेज को ट्रांसफर साइटोप्लाज्म में करता है। और ये आपका राइबोसोमल राइबोन्यूक्लिक एसिड, तो ये राइबोसोम जहां होते हैं वो मैसेज यहाँ आ जाता है और राइबोसोम यहाँ प्रोटीन बनाने लगता है, समझ में आया ना। तो इसे हम बोलते हैं, अ, एक मिनट, राइबोसोमल राइबोन्यूक्लिक एसिड, समझ में आया। तो ये डीएनए की स्ट्रक्चर फिनिश है और कल की क्लास में फिर नया पढ़ेंगे, ठीक है। जय हिंद।